Hello friends, welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से हम nifty 50 और bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज़ करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और bank Nifty में जो भी Levels पॉसिबल होते हैं हम उन Levels के बारे में डिस्कशन करते हैं, उसे नोट डाउन करते हैं ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रैटेजी को डिजाइन कर सकें। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पे आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर में ट्रेड करते हैं तो कौन से स्ट्राइक के ऊपर में मैक्सिमम बायर या सेलर्स एक्टिव हैं ये आपको कैसे मालूम पड़े, साथ में कौन से स्ट्राइक पे ट्रेड करने की वजह से आप मैक्सिमम प्रॉफिट कमा सकें एंड Option Chain का इस्तेमाल करके किस तरह से मार्केट का ट्रेंड पता किया जा सकता है, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। साथ में ट्रेडिंग टेक्निक्स के बारे में बात करें तो आपको Technical Analysis लाइक किस तरह से चैनल को ट्रेड करना चाहिए, ट्रायंगल को किस तरह से ट्रायंगल करना, ट्रेड करना चाहिए ऑप्शन ऑप्शंस के साथ में, सो that profit maximum हो सके, इन सब टेक्निक्स के बारे में भी वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसी तरह से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो, दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। सो, फिलहाल इंडिया विक्स में जब से जंप लिया है, 20 के ऊपर से जंप लिया है और नीचे आने की कोशिश कर रहा है, तब से हम इंडिया विक्स को फॉलो कर रहे हैं। और इंडिया विक्स में अगर कुछ इंक्रीज पॉइंट में दिखता है तो पैनिक मार्केट में दिखाई देता है। आज मार्केट में पैनिक था और इनफैक्ट मार्केट ने जो आज जंप लिया, I will say जो स्मार्ट रिकवरी की वो रिकवरी भी बहुत ही बढ़िया थी। सो, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। पहले देख लेते हैं nifty 50 ने आज दिन भर में किस हिसाब से काम किया हुआ है। सो, दोस्तों, अगर nifty 50 के बारे में बात करें सो nifty 50 ने ओपनिंग की थी 9168 पे, लो बनाया 9043 का एंड हाई बनाया 9240 का। ओवरऑल पूरा दिन के अंदर में 197 पॉइंट का स्विंग दिखाया Nifty ने। क्लोजिंग हुई है 9196, 200 के नीचे है, 9200 के नीचे है। हम बहुत दिन से 9300 एंड 200 के बीच में काम कर रहे थे, 9200 के नीचे है, लेकिन जो रिकवरी हुई है उसके बारे में चार्ट पे बात करेंगे, वो कितना सस्टेन हो सकता है। Bank Nifty के बारे में बात करें, ओपनिंग 18,751 में और कल की क्लोजिंग थी 18,950, मतलब लगभग लगभग आप 1200 पॉइंट नीचे अपने, सॉरी 18,950 में हमारी क्लोजिंग हुई थी, 18,751 पे ओपनिंग हुई है। सो लगभग लगभग आपने 200 पॉइंट की गिरावट के साथ में शुरू की।
लो बनाया 18,287 का और हाई बनाया 18,993। 19,000 कहीं दिखता हुआ नजर नहीं आ रहा है हमें। सो अभी भी हम 19,000 के नीचे ही काम कर रहे हैं और जो दिन भर का पूरा स्विंग था that is around 706 point का स्विंग देखने को मिला मैं bank Nifty के अंदर में। स्मार्ट रिकवरी लोअर लेवल से 18,287 के लेवल से स्मार्ट रिकवरी देखने को मिली है। Will discuss about it on chart कि वो कितना सस्टेन कर सकता है। ये हो गया nifty 50 एंड bank Nifty के बारे में। बात कर लेते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो, दोस्तों आज के दिन में जो मैंने ट्रेड लिया था मॉर्निंग में 18,400 पी बाय करने के लिए बोला हुआ था एंड साथ में टीएसएल भी चालू करने के लिए बोला था और मैं 23 पॉइंट्स के टीएसएल के साथ में काम भी कर रहा था। सो, मैंने जो इसे बाय किया था मेरा बाइंग पॉइंट था लगभग लगभग 415 के आसपास में एंड then TSL मैंने लगा दिया था तो ये टीएसएल हिट हो गया 431 पे, यानी लगभग इसमें 16 पॉइंट्स का ही मुनाफा हुआ। लेकिन ये टीएसएल लगाना बहुत ज़रूरी, स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी था। रीज़न बीइंग मार्केट जिस हिसाब से काम कर रहा था 18,300 के आसपास में सपोर्ट लेता हुआ भी नजर आया था। सो, एक बार हो सकता था कि हमारा जो पॉजिटिव पोजीशन था ये नेगेटिव चला जाता था, इसके लिए टीएसएल लगा के काम करना चालू किया था मैंने इसके अंदर में। सो 16 पॉइंट्स का बुक हुआ इसके अंदर में प्रॉफिट। लेकिन साथ में एक और मैंने पोजीशन लिया हुआ था जिस पोजीशन को मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर नहीं किया था। इनफैक्ट मैंने ये पोजीशंस क्यों लिया था, ये मैंने ऑलरेडी एक स्ट्रेटजी के थ्रू मैंने ये पोजीशन लिया हुआ था विच इज़ 19,000 सी मैंने बाई किया था और ये मैंने बाई किया था लगभग लगभग एक बज के चौदह मिनट के आसपास में मैंने बाई किया था और 131 रुपीज़ में बाई किया था। ये मैंने स्क्वायर ऑफ कितने में किया, ये स्क्वायर ऑफ मैंने 321 में किया, मतलब 190 पॉइंट यहाँ पे मैंने गेन किया। क्यों मैंने ये बाई किया था, इसके पीछे बहुत बढ़िया लॉजिक है एंड ये लॉजिक मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन किया हुआ है, ये स्ट्रेटजी मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, लेकिन फिर भी इसके बारे में हम चार्ट पे बात करेंगे। इनमें से मैंने एक पोजीशन, मेरी जो मॉर्निंग की पोजीशन थी वो मैंने मैंने टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया था। सो, दोस्तों होता ऐसा है कि मेरा टेलीग्राम चैनल है, उस चैनल के ऊपर में मैं बेसिकली मेरा कोई दिन का एक या दो ट्रेड ही शेयर करता हूँ और ये ट्रेड अगर आप फॉलो करना चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। अगर ट्रेड शेयर नहीं किया तो मेरा जो भी व्यू होता है दिन का, उस व्यू को मैं उसके ऊपर मैं शेयर करता हूँ। ये 9:30 से 10 ओ क्लॉक के बीच में मैं मेरा व्यू रखता हूँ वहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर में। सो, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया है तो बढ़िया बात है, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ है सो आप हमारा Telegram channel free of cost join कर सकते हैं। आ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं मई में टिल now अभी तक हमने ये सारे ट्रेड्स लिए हुए हैं, जिसमें से दो ट्रेड हमारा रॉन्ग गया है। टोटल इनकम अभी तक 42,300 की यहाँ पे दिख रही है। सेम वे अगर मैं अप्रैल में देखूँ तो अप्रैल के अंदर में हमने टोटल ट्वेंटी एटीन ट्रेड्स लिए थे। बेसिकली 18 ट्रेड में टोटल इनकम हमारी 1,30,651 थी, which is 185% return with 78% का एक्यूरेसी के साथ में था। अभी यहाँ पे मई में भी एक्यूरेसी हमारी वैसे ही चल रही है एंड एक्सपेक्टेड है कि 1 लाख रुपीज़ के ऊपर ही निकल जाएगा।
Telegram चैनल मैंने यहाँ पे लिंक दे रखा है T dot me super shares. In case अगर ये ज्वाइन करने में आपको कुछ दिक्कत होती है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं T dot me smart traders club आप ज्वाइन कर सकते हैं। आ, मैं यहाँ से आपको लिंक शेयर करके सुपर शेयर्स के अंदर में कनेक्ट करवा दूंगा। सो दोस्तों ये हो गया हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में बात। चलिए बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक के बारे में जो स्टॉक हमने कल के वीडियो में बात किया था और एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पे हमें कुछ बिजनेस होता हुआ नजर आएगा। सो उसमें पहला स्टॉक में बात करूंगा एमएफएसएल के बारे में। एमएफएसएल आज के दिन में स्मॉल बॉडी बनाता हुआ नजर आया। इनफैक्ट अगर आप एमएफएसएल को देखेंगे, एमएफएसएल का पाँच मिनट का हम चार्ट निकाल लेते हैं और एमएफएसएल अगर आप देखेंगे तो मैंने लिखा था कि अगर 60 के ऊपर जाता है तो ही लॉन्ग बनता है, नहीं तो लॉन्ग नहीं बनता है। We went up, मैंने कोई 60 का टारगेट नहीं लिया हुआ था, we went up, लेकिन आफ्टर that हम नीचे गए, लेकिन यहाँ पे हमारा कोई ट्रेड नहीं बना क्योंकि नीचे की तरफ 433 के नीचे ही हमें एंट्री लेना था। सो यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बना। सो हम देख सकते हैं कि स्मॉल बॉडी ही बनते हुए नजर आया हुआ है एमएफएसएल के अंदर में। दूसरा हमने बालकृष्ण इंडस्ट्री के बारे में बात किया था। बालकृष्ण इंडस्ट्री के अंदर में मार्केट लोअर पॉइंट जाके वापस ऊपर गया हुआ है, यहाँ पे थोड़ा हायर पॉइंट बना है और बालकृष्ण इंडस्ट्री में हमने 360 का टारगेट रखा हुआ है स्विंग ट्रेड के हिसाब से, तो डेफिनेटली ये 360 तक जा सकता है आने वाले कुछ एक दो दिन के अंदर में। एंड थर्ड हमने एक स्टॉक के बारे में बात किया था, भारत फोर्ज के बारे में बात किया था। ट्रायंगल ब्रेकआउट आज के दिन में नहीं हुआ है प्रॉपर, इसके ऊपर मैं नजर रखिएगा। ट्रायंगल ब्रेकआउट जैसे ही होगा डेफिनेटली यहाँ पे फास्ट मूवमेंट देखने को मिल सकता है भारत फोर्ज के अंदर में। ये तीन स्टॉक तीन स्टॉक के बारे में हमने बात कर लिया है। चलिए बात करते हैं nifty 50 और bank Nifty आने वाले दिन में या इस एक्सपायरी में कैसा परफॉर्म कर सकते हैं। सो स्टार्ट करेंगे nifty के साथ में और let me open 15 minute chart क्योंकि वहां से रिकवरी नजर आएगी हमें। एंड ये देखिए clear cut U shape recovery यहाँ पे हमें आज के दिन में नजर आ रही है। इनफैक्ट ये देखते हुए ऐसा लग रहा है कि शायद मार्केट थोड़ा सा अब ऊपर जाने के मूड में बन रहा है। This is U shape pattern बनता हुआ यहाँ पे नजर आया हुआ है। एंड अगर आप इसे रिफर करना चाहें तो इसे कप हैंडल पैटर्न भी रिफर कर सकते हैं। ये Technical Analysis के अंदर में कप हैंडल पैटर्न जो है ये कंटिन्यूएशन का पैटर्न माना जाता है। बेसिकली हमने ninety nine thousand one thirty के नीचे काम करना शुरू किया था, सपोर्ट लिया हमने एंड उसके बाद में हमने उसके काफ़ी ऊपर 9200 यहाँ पे दिख रहा है, पर 9200 के नीचे हमने क्लोजिंग दी हुई है। कैंडल कैसा बना हुआ है दिन का वो देख लेते हैं। पहले इंट्राडे जाते हैं, डे पे देखते हैं। कैंडल ग्रीन कैंडल है, नीचे से स्मार्ट रिकवरी जैसा मार्केट ने दिखाया है। हैमर इसे रिफर किया जा सकता है। ये हमें एक चीज दिखाता है कि नीचे से बाइंग इमर्ज होके आई हुई है। सो अब इसका नेक्स्ट टारगेट जो है वो 9300 के आसपास में आता है। अगर 9200 एंड let's say 9213 के ऊपर में काम करना चालू करता है तो इसका नेक्स्ट टारगेट 9300 होगा कल के लिए। सो, कल 9300 के आसपास में जाते हुए मुझे मार्केट नजर आ रहा है। Let's say हो हो सकता है 9300 से एक बार आपको सेलिंग प्रेशर दिखे, पर चांसेस है कि 9300 तक nifty कल जाते हुए नजर आवे। एक बार Option Chain देख लेते हैं। nifty ने Option Chain पे कैसा काम किया है। क्लोजिंग 9200 के पास में हुई है तो डेफिनेटली 9200 हमारा एट द मनी होगा। Let's take at the money 9200।
और यहाँ पे पोजीशन देखिए आप कैसी बनी हुई है। Twelve lakh forty nine thousand का ओपन इंटरेस्ट है, six lakh sixty two thousand का एडिशन है हमें देखने को मिल रहा है कॉल साइड में, एंड पुट साइड में ten lakh thirty nine thousand का ओपन इंटरेस्ट है and twelve thousand eight hundred and twenty five का ही एडिशन देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट हमें राइटिंग हुई है दोनों साइड में, no doubt in on that, यानी 9200 पे फाइट होना बाकी है अभी। नाइन कल 9200 ब्रेक होने के बाद में अगर आप 15-20 मिनट टिकते हैं तो 9300 तक का रास्ता क्लियर होते हुए नजर आ सकता है। बट क्या 9300 इजीली ब्रेक हो सकता है? चांसेस कम है। Ten lakh four nine eleven lakh nine thousand का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 9500 पे है। कल के दिन में भी अच्छी पोजीशन थी 9400 पे, आज थोड़ी सी अनवाइंडिंग हुई है, बट डेफिनेटली यहाँ पे पोजीशन अच्छी बनती हुई दिख रही है। यहाँ पे अभी भी 9500 पे बड़ा पोजीशन है। सो हुआ क्या है बेसिकली हम 9000 के पास में पहुंचे, वहां पे पोजीशंस खाली हुई हैं। अब हम 9500 की तरफ जाते हुए नजर आ सकते हैं इस एक्सपायरी में, ऐसा लग रहा है ये अनवाइंडिंग को देखते हुए। चलिए बात कर लेते हैं पुट साइड में। पुट साइड में देखिए 8800 पे थोड़ा नीचे आज एडिशन हुआ है टू लाख फाइव थाउजेंड का और टेन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड का ओपनिंग हमें यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। 9000 पे एटीन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड का और सबसे ज़्यादा जो राइटिंग हुई है वो 9100 पे कॉन्फिडेंट राइटिंग हुई है फोर लाख नाइनटीन थाउजेंड की। यानी ये मान के जाया जा रहा है कि 9100 के नीचे जाके अब हम रिकवरी कर चुके हैं, 9100 के नीचे जाने का थोड़ा सा चांसेस कम बन रहा है। सो, मुझे जो रेंज नज़र आ रही है 9100 से 9300 नज़र आ रही है। एंड जो बड़ी रेंज है डेफिनेटली बड़ी रेंज में अभी भी कुछ चेंजेस नहीं हुआ है, वो 9000 से 9500 ही नज़र आ रहा है। इसी के बीच में एक्सपायरी होने के पूरे चांसेस हैं। होगा तो 9200 के ऊपर होने की, यानी लेट्स से इनके बीच का जो पॉइंट है 9250 के ऊपर एक्सपायरी होने के ज़्यादा चांसेस फिलहाल के चांसेस, फिलहाल के जो Technical Analysis और साथ में Option Chain का जो डेटा निकल कर आ रहा है उससे यही लग रहा है कि हमें यहाँ पे फिलहाल के टाइम पे क्लोजिंग देखने को मिल सकता है या एक्सपायरी वीक की होते हुए नजर आ सकती है। Bank Nifty देख लेते हैं। Bank Nifty bank Nifty के अंदर में भी आ, हमें सेम पैटर्न देखने को मिल रहा है। देखिए Nifty के अंदर में जो 15 मिनट्स का पैटर्न था सेम हमें Bank Nifty का भी सेम पैटर्न नजर आ रहा है। आप अगर बात करें यहाँ पे तो U shape recovery same way way U shape recovery यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। ओपनिंग रेजिस्टेंस के नीचे हुई थी 18,762, you can see this, ये रेजिस्टेंस हमने पहले ही ड्रॉ किया था। उसके नीचे हमारा टारगेट था 18,200 के आसपास में, लेकिन लगभग 50 पॉइंट्स पहले ही रिवर्सल देखने को मिला हमें एंड मार्केट ने अच्छा रिवर्सल किया वहां से। वहां से रिवर्स होने के बाद में हमने ऊपर की तरफ क्लोजिंग दी हुई है। कप एंड जिस तरह से हम लोग बोलते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न, ये भी देखा जा सकता है। यहाँ पे कंटिन्यूएशन पैटर्न माना जाता है। कल के दिन में बात करते समय एक ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ की थी यहाँ पे कि इस ट्रेंड लाइन को Bank Nifty फॉलो कर सकता है, उस ट्रेंड लाइन पे हमें ध्यान देना था आज के दिन में। So let me let me draw that trend line once again so that ये देखिए, I am talking about this trend line. So ये ट्रेंड लाइन कल के दिन में हमने बात किया था कि ये ट्रेंड लाइन पे हमें एक बार नज़र रखना है। अब फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली अभी भी हम उस ट्रेंड लाइन के नीचे ही काम करते हुए नजर आ रहे हैं। This is what I can see. नहीं सॉरी, हमने ब्रेक किया है, वो ट्रेंड लाइन हमने ब्रेक किया है और वो ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद में ही हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली हुई है। You can see that trend line break करने के बाद में हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली हुई है। सो, आज के दिन में मैंने जैसा पहले मेंशन किया, मैंने 19,000 का सीई बाई किया था और वो क्यों बाई किया था मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन पहले डेली कैंडल देख लेते हैं एक बार। डेली कैंडल देखेंगे तो डेली कैंडल के ऊपर में हमें ग्रीन कैंडल नजर आ रही है, नीचे से बढ़िया स्मार्ट रिकवरी हैमर पैटर्न देखने को नजर आ रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि 19,188 पे से इस रेंज पे एक बार प्रॉब्लम हो सकता है, नहीं तो 19,500 इज ऑन कार्ड। एक्सपायरी के लिए देखने को 19,500 तक के Levels मिल सकते हैं। फिलहाल के टाइम पे ऐसा लग रहा है। हमने आ, कल के वीडियो में भी बात किया था कि अगर फॉल हुआ तो 18,200 के आसपास जाते हुए नजर आएंगे। आज हम गए थे, अब रिकवरी हो रही है तो 19,500 तक जाते हुए भी नजर आ सकते हैं। एक बार ये रेंज इंपॉर्टेंट है। Anyhow 19,172 is on card, ये शायद कल के दिन में हमें देखने को एक बार मिल भी जावे। सो, बात कर लेते हैं, आज मैंने 19,000 सी क्यू बाई किया एक बजे के आसपास में। रीजन सिंपल है, ये देखिए, I am talking about this reason, ये इसकी वजह से। एंड uh, ये जो क्रॉसओवर पैटर्न है ये मैंने ऑलरेडी हमारे एक वीडियो के अंदर में डिस्कस किया हुआ है, इसके ऊपर स्ट्रेटजी मैंने डिस्कस किया हुआ था और इसकी वजह से ही मैंने लगभग यहाँ पे बाई किया था, क्योंकि नीचे की तरफ जाते ये समझ में आ गया था कि अब यहाँ से बुलिश हो रहा है मार्केट। सो यहाँ पे मतलब लगभग मैंने बाई किया था और ये मुझे 500 पॉइंट्स का मूव देके गया हुआ है। अगर आपने ये वीडियो देखा हुआ है तो बढ़िया बात है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा हुआ है सो आप यहाँ ऊपर आई बटन दबा के उसके ऊपर मैं Technical Analysis में जाके क्रॉसओवर देख सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो अपलोड मिल जाएगा आपको। हफ्ते में कम से कम 3 से 4 बार ये पैटर्न देखने को हमें मिल ही जाता है जहाँ पे ये फास्ट मूवमेंट आने के चांसेस रहते हैं। सो इसके चलते हुए मैंने 19,000 सी बाय किया हुआ था। तो ये बात हो गई चार्ट के ऊपर में nifty bank Nifty की। एक बार चेक कर लेते हैं Bank Nifty किस हिसाब से काम कर रहा है Option Chain के ऊपर में। So Nifty, let's talk about bank Nifty, और हमने क्लोजिंग दी है 18,862, 19,000 के नीचे थोड़ा बेरिश होना चाहिए, फिर भी थोड़ा सा 18,862 तो 18,900 हमारा एट द मनी होगा। जिस हिसाब से आज स्मार्ट रिकवरी दिखाई हुई है, थोड़ा सा ऊपर जाने के चांसेस बनते हैं। पोजीशन uh, 500 का मल्टीपल नहीं है तो कम पोजीशन मिलेगा। उसके नज़दीक वाला अगर हम देखें 19,000 पे 3,09,000 का open interest with the addition of 1,41,000 and 1,80,000 put side में with the unwinding of 57,000। Okay, so put यहाँ पे आपको अनवाइंड होते हुए नजर आ रहा है।
यहाँ से जो साइन मिल रहा है ये साइन कुछ खास पॉजिटिव नज़र नहीं आ रहा है। दो आपको बढ़िया हैमर पैटर्न बनते हुए नज़र आया है, बट यहाँ से कुछ खास पोजीशन निकल, निकलते हुए नज़र नहीं आ रही है। इनफैक्ट अगर आप देखें तो दोनों साइड में पोजीशंस कम होते हुए ही नज़र आई है, कुछ खास पोजीशन नज़र नहीं आ रही है। सो, एक बार कल अगर हम 19,000 के ऊपर टिकते हैं, हम उसे 150 पॉइंट नीचे हैं, लेकिन अगर 19,000 के ऊपर ओपनिंग देके हम उसके पास में टिकते हैं तो पूरा चांसेस है यहाँ पे अनवाइंडिंग होने का पुट साइड में, और उसके माफ़ करिए कॉल साइड में जो राइटिंग हुई है अनवाइंडिंग होने का पूरा चांसेस बनता है और उसकी वजह से मार्केट ऊपर जाते हुए नज़र आ सकता है। रेंज अभी भी वही है, रेंज नहीं टूटा है, 18,500 से लेके 19,500 के बीच का ही रेंज फिलहाल के टाइम पे है, इसी में काम करते हुए मार्केट नज़र आएगा। बड़ी रेंज कल के दिन में हमने बात की थी, बड़ी रेंज इज बेसिकली 18,000 से 20,000 के बीच की बड़ी रेंज, इसके अंदर में ही एक्सपायर होगा ये जो आपका ये वीकली एक्सपायरी है, इसके अंदर ही एक्सपायर होने के पूरे चांसेस बनते हुए हैं। सो ये बात हो गया bank Nifty के बारे में, Nifty के बारे में। Let's talk about few stocks जो कल के दिन में एक्टिविटी नजर आ सकते हैं, एक्टिविटी दिखा सकते हैं। Let's start with the first one which is PEL. PEL आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक चैनल ड्रॉ करके रखा हुआ है, इस चैनल में पीएल काम करते हुए नजर आ रहा है। इट इज़ बेस्ट एडवाइज कि मार्केट अगर 798 800 के आसपास में मिले तो इसे बाय करना चाहिए, लेकिन उसके बाद में भी इसमें अभी भी एक ट्रेंड बनते हुए नजर आ रहा है और उसके चलते हुए ये ऊपर और नीचे दोनों तरफ के लेवल्स आपको दिखा सकता है अगर मार्केट का रिएक्शन कुछ हिसाब से हुआ तो। सो, अगर ये मुझे 914 के आसपास मिलेगा तो मैं इसे बाय करूंगा with this stop loss of 892 and मैं इसे टारगेट रखूंगा 800 and let me write it properly 835 से 9 866 का, ओके माफ करिएगा ये 935, let me rub it, let me rub it. So basically 914 पे एंट्री लूंगा, 872 का, 892 का, इसके ऊपर मैं स्टॉप लॉस रखूंगा एंड 935 का पहला टारगेट रखूंगा एंड 960 का मैं सेकंड टारगेट यहाँ पे रखूंगा। अगर मुझे नीचे की तरफ जाते हुए दिखा तो मेरी नज़र होगी 894 पे, यहाँ पे एंट्री लेने की कोशिश करूंगा with this stop loss of 906 and target of 868 and 830। अगर फास्ट मूवमेंट आया तो ये टारगेट्स मिलने के चांसेस पीएल में बनते हैं। Biocon another important. Now Biocon अगर आप देखें तो ट्रेंड लाइन के आसपास में आके एक बार सपोर्ट ले सकता है, तो बायोकॉन में एक बार नीचे की तरफ ही ट्रेड मिलते हुए दिख सकता है बायोकॉन के अंदर में। एंड let me okay, नीचे की तरफ आते हुए दिख सकता है, तो इसमें आप स्ट्रेट फॉरवर्ड एक 328 के टारगेट के लिए काम किया जा सकता है। जहां पे भी ओपन हो, अगर मार्केट नीचे की तरफ आते हुए दिखे तो इसे सेल करके 328 पे रिकवर किया जा सकता है, उसके नीचे के भी टारगेट देखने को मिल सकता है। H D F C one of the biggest bank और इसका वेटेज Bank Nifty में काफ़ी अच्छा है। आज के दिन में लगभग लगभग डोजी बनाते हुए नजर आया है, नीचे की तरफ से बाइंग अपॉर्च बाइंग इमर्ज होते हुए नजर आई है। सो इसके अंदर में चांसेस बनता है कि मार्केट एक बार ऊपर जाए, और अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो मैं 906 पे नज़र रखूंगा, 906 पे एंट्री लेने की कोशिश करूंगा with the stop loss of 895। छोटा स्टॉप लॉस है एंड टारगेट भी छोटा ही आएगा उस हिसाब से 920 से 931। क्यों छोटे छोटे स्टॉप लॉस एंड टारगेट रखे हैं? एक्सपायरी के नज़दीक है, एक्सपायरी मूवमेंट देखने को भी मिल सकती है। आज के दिन में स्मार्ट रिकवरी है, थोड़ा बाउंस बैक मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इसके अंदर में। अगर नीचे की तरफ मार्केट गया तो 888 पे मेरी नज़र रहेगी एंड उसके लिए स्टॉप लॉस मैं लगाऊंगा 896 का एंड छोटा स्टॉप लॉस छोटा टारगेट होगा 872 से 860 का मेरा इसके अंदर में टारगेट होगा। सो दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो में कुछ पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है तो thank you very much for subscribing it. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अलग-अलग बेनिफिट्स मिलते रहे। अभी बेनिफिट्स क्या-क्या है, Nifty और Bank Nifty का आपको रोज लेवल मिलता है, अनबायस्ड व्यू मिलता है एंड साथ में इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिलता है। So guys thank you very much for watching this video. Hope आपका कल का दिन बहुत बेहतरीन हो और आप अच्छे खासे पैसे कमाएं। Thank you very much, good night.